दोस्तों STUDY91 के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों इसके पहले जो हिंदी की सीरीज चल रही थी, बड़ी अद्भुत सफलता मिली हमें उसमें, क्योंकि इसके पहले प्रैक्टिस सेशन था, उसके बाद रिवीजन सीरीज हम लोगों ने किया, उसके बाद दोस्तों कूट वाले सवाल किया गया। उसी के दौरान दोस्तों हम लोगों ने अलग अलग पैटर्न की हिंदी में अलग अलग तरीके से कैसे कैसे सवाल बन सकते हैं, हम लोगों ने हर पैटर्न को आजमाया, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो सबसे आपका चहीता पैटर्न रहा वो था टेन इन वन वाली क्लास। या दोस्तों एक चैप्टर, एक ही वीडियो में हिंदी के दस चैप्टर, यानी एक वीडियो दस चैप्टर। तो मुझे लगा क्यों ना आपको और खुश किया जाए। और अब बात आ गई है कि एक वीडियो, सामने क्या लिखा, एक वीडियो तीस सवाल और तीस चैप्टर, हिंदी के तीस चैप्टर। जी हाँ दोस्तों, हिंदी के तीस चैप्टर से तीस सवाल, वो भी एक वीडियो में, जो केवल और केवल परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है, हम उन पर चर्चा करने चल रहे हैं। ये स्क्रीन पर जो आप सारे चैप्टर देख रहे हैं ना, ये ही सारे चैप्टर तो आज हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पढ़ना। याद रखेंगे STUDY91 के प्लेटफॉर्म से कई सारे विषय के लिए फाउंडेशन बैच लॉन्च किया गया। जिन बच्चों को तैयारी करना हो, मैं कह रहा हूं दोस्तों आप एक बार हमारी हिस्ट्री की बैच ज्वाइन करके देखिए, आप याद रखेंगे हमेशा क्या गजब की बैच है सर। एक बार हिंदी को पढ़ो, इतना अच्छा फाउंडेशन बन जाएगा। हिंदी है, हिस्ट्री है, पॉलिटी है, इन सब का फाउंडेशन बैच है, ठीक है। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके आप संपर्क कर सकते हैं। आपको ज्यादा परेशान नहीं करूंगा, ठीक है। सीधे आता हूं सवालों पर और पढ़ना आरंभ करते हैं, ठीक है। तो बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट चल रहा है कि सर एक ही वीडियो में हिंदी के सभी चैप्टर आज हमें रिवाइज हो जाने हैं, ठीक है। अच्छा रिस्पॉन्स रहा, बढ़िया से आप लोग लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, शेयर करेंगे तो ये वीडियो का सीरीज जो है लंबा चलेगा, नहीं तो फिर क्या दो चार दस दिन चलेगा, फिर बंद हो जाएगा, फिर कुछ और लेकर आएंगे। देखिए पढ़ाना तो नहीं छोड़ेंगे, हर बार हर दिन कुछ नया मैं आपको जरूर दूंगा, लेकिन बाकी आपकी जिम्मेदारी कि आप चाहते हैं सीरीज चले या ना चले, ठीक है। पहला सवाल स्क्रीन पर पढ़िए। काफी दिनों बाद दोस्तों हम ऑप्शन वाले जो है प्रश्न लेकर आए हैं। जनरली क्या होता है कि बहुत दिनों से हम ऑप्शन वाले सवाल नहीं लेकर आ रहे थे, ठीक है। मेरा मानना था कि डायरेक्ट आपको सवाल मिलना चाहिए, उत्तर देना चाहिए, लेकिन चलिए आप लोगों की डिमांड थी कि सर एक बार क्वेश्चन आंसर भी मिल जाए तो अच्छा रहेगा। तो सवाल दे रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण दंत्य वर्ण नहीं है, ठीक है। दंत्य वर्ण नहीं है, ध्यान दीजिएगा, नहीं। तो पहले बता दीजिए मुझे कि दंत्य वर्ण होता कौन कौन सा है, ठीक है। तो जब आप दंत्य वर्ण के बारे में पढ़ते हैं तब आप पढ़ते हैं दोस्तों त थ द ध न। क्या पढ़ते हैं दोस्तों? त थ द ध और न। इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? इसे दंत्य वर्ण कहा जाता है। अब इसमें देखिए त थ द ध न में ये दोनों तो दंत्य वर्ण हो गए, ठीक है, याद रखेगा ये दोनों तो दंत वर्ण हो गए। यहां पे ल और य दोनों आ गया। अब क्या करेंगे? मैं जानबूझकर दोस्तों यहां ल और य दोनों दे दिया हूं, क्योंकि आप जब पढ़ते हैं ना तो आप पढ़ते हैं दोस्तों य र ल और व। य र ल व क्या होता है? आप पढ़ते हैं कि य र ल व होता है अंतस्थ। क्या होता है दोस्तों? अंतस्थ। आप यहीं पढ़कर रुक जाते हैं, लेकिन आज तो सवाल आपको परेशान कर दिया कि सवाल में करें तो करें क्या करें। बताइए तीन नंबर जवाब दें या चार नंबर जवाब दें, यानी उत्तर ल करें या उत्तर य करें। सर करें तो करें का, याद रखें दोस्तों य को माना जाता है। दंत वर्ण कौन सा नहीं है? य दंत वर्ण नहीं है, ल को हम फिर भी दंत वर्ण मानते हैं। तो त थ द ध न के साथ एक और शब्द आप याद रखेगा, ल, इसको भी दंत्य वर्ण के अंतर्गत रखा जाता है, ठीक है। ये सब अपवाद वाले सवाल हैं, ध्यान नहीं दोगे तो परीक्षा में गलत तो हो ही जाएगा। आओ अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल, ये सवाल देखिए Varnmala से था, ठीक है, Varnmala का सवाल था। अगला सवाल जो हमने रखा है दोस्तों पत्र लेखन का रखा है। लेकिन आप पत्र के संबंध में निम्नलिखित में से किसको अभिवादन कहते हैं? अभिवादन किसे कहते हैं भाई? आप आप अभिवादन कब करते हैं बता दो, ठीक है। जब आपसे कोई बड़ा व्यक्ति आपके समक्ष आता है, ठीक है, तब आप उसे अभिवादन करते क्या? नहीं, तब उसे आप नमस्कार करते हैं। नमस्कार नहीं, नमस्कार अपने सिमिलर लोगों के लिए किया जाता है, जो अपने से बड़े होते हैं, जैसे गुरु हो गए, पिताजी, माताजी, उनको प्रणाम किया जाता है, ठीक है। ये अभिवादन क्या होता है दोस्तों? शुभाशीष को कहा जाता है। जब आप किसी को कह देते हैं, शुभाशीष देते हैं कि शुभाशीष, आगे बढ़िए, तरक्की करिए, शुभाशीष, तब दोस्तों ये अभिवादन की बात आती है, ठीक है। तो यहां पर याद रखेंगे, पिता पुत्र मत करेगा, यहां शुभाशीष के समय दोस्तों अभिवादन का प्रयोग किया जाता है। एक सवाल दे रहा सत्याग्रह, बहुत कमेंट आया STUDY91 पर जो मैंने वीडियो बनाया, मैंने एक लाइन बोल दिया था कि कभी भी कोई अर्धवर्ण दिखे तो मान जाना कि क्या वहां पर ऋण संधि, बच्चों ने यहां भी लगा दिया। नहीं, याद रखेगा, जब आप सत्याग्रह लिखते हैं, जब आप सत्याग्रह लिखते हैं तो आप इसका संधि विच्छेद करिए ना, संधि विच्छेद करेंगे तो मिलेगा सत्यधन आग्रह, ठीक है, सत्यधन आग्रह। यही आज आकर इस य के साथ जुड़ जाता है, तो यहां पर अ है, यहां पर आ है, दोनों मिलकर बड़ा आ हो जाता है। और जहां बड़ा आ होता है उत्तर हमेशा क्या होता है दोस्तों? उत्तर होता है दीर्घ स्वर संधि। क्या होता है? दीर्घ स्वर संधि उत्तर होता है, ये आप याद रखेंगे। इस तरह सत्याधन आग्रह नहीं, सत नहीं, सत्यधन ग्रह नहीं, सत्यधन आग्रह करिएगा, यानी ऑप्शन नंबर चार क्या हो जाएगा? सही जवाब यही होगा ना, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अगला सवाल क्या लिख रहा है? अनुरूप। अनुरूप में दोस्तों कौन सा समास है ये आपको बताना है, ठीक है। तो अनुरूप का आप समास विग्रह कर लीजिए, समझ में आ जाएगा। तो अनधन अरूप हो जाएगा अननुरूप, ठीक है, अननुरूप वो अलग हो जाता है। तो याद रखिएगा यहां पर अन क्या हो जाता है दोस्तों, यहां पर Avyay मिल जाएगा, और जहां कहीं Avyay होता है उत्तर क्या होता है? अव्ययी भाव समास, ठीक है। अगर जैसे अनु से आप बहुत सारे वर्ड बना सकते हैं ना, ठीक है, तो याद रखिएगा जब कभी बहुत सारे वर्ड बन जाए तो वहां हमेशा क्या होता है? अव्ययी भाव समास। ये शॉर्टकट है पढ़ने का, आप डिटेल में जाएंगे तब तो परेशान। जैसे बहुब्रीहि, बहुब्रीहि में क्या होता है कि कोई तीसरा पद प्रधान होता है, यानी ऐसा शब्द जिससे किसी तीसरे पद का बोध हो जाए। जैसे मैंने कहा लंबोदर, आपने सोचा गणेश जी, मैंने कहा चतुर्भुज, आपने कहा विष्णु जी, तो ये सब किसके एग्जाम्पल हो जाएंगे? ये बहुब्रीहि के। मैंने कहा दोस्तों अब जैसे चरण कमल, ठीक है, चरण को ही कमल कर दिया, हो सकता है क्या तारीफ वाले जब शब्द आ जाते हैं कर्मधारय समास, ठीक है, तो याद रखेंगे गगन चुंबी, क्या गगन को चूमने वाली तत्पुरुष समास, ठीक है। तो इस तरह से आप याद रखेंगे। यहां पर फिलहाल जो आपका उत्तर हो जाएगा क्या हो जाएगा? अव्ययीभाव समास। थोड़ा सा स्पीड में लेके चले, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा निर्गुण में Upsarg कौन सा है, अगला चैप्टर आ गया Upsarg का, ठीक है। तो निर्गुण में Upsarg बताना है दोस्तों, तो जब आप निर्गुण में Upsarg ढूंढेंगे तो मिलेगा निह धन गुण, क्या मिलेगा?
या तो निधन गुण हो सकता है, या तो दोस्तों क्या हो सकता है, निर्धन गुण हो सकता है, ठीक है। तो उपसर्ग के मामले में याद रखिएगा निह भी उपसर्ग होता है और निर भी उपसर्ग होता है, इसके दो उपसर्ग होते हैं। कितने उपसर्ग होते हैं? दो। परीक्षा में ये वाला भी देता और ये वाला भी देता, ठीक है, याद रखेंगे। तो यहां पर क्या मिल जाएगा, देखिए कोई एक ही मिलेगा आपको, ये तो है नहीं, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, क्या मिल रहा है, ऑप्शन नंबर तीन मिल रहा है ना, यही बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा। उपसर्ग कहते किसे भैया, तो याद रखिएगा जो शब्द के प्रारंभ में लगे, कहां लगे दोस्तों, जो शब्द के प्रारंभ में लगे उसे क्या कहते हैं, उसे उपसर्ग कहते हैं। बात खत्म। आगे देखिए लिख रहा अगला सवाल दोस्तों Pratyay से संबंधित है। लिख रहा है कृदंत Pratyay किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं, कृदंत जुड़ता किसके साथ है। याद रखिए कभी भी दोस्तों आपसे कृदंत Pratyay पूछे ना तो याद रखिएगा कृदंत Pratyay Pratyay या आप जाइएगा Sangya Sarvnam विशेषण, इसको छोड़कर के क्रिया। देखिए कृदंत हमेशा क्या होता है, जो कार्य करने वाला होता है तो क्रिया के साथ ही लगता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। मैंने कई बार इसको बताया कि कभी भी कृदंत पूछे ना तो क्या बताएंगे, कृदंत Pratyay हमेशा किसके साथ जुड़ते हैं, ये क्रिया के साथ जुड़ते हैं। कृदंत Pratyay किसके साथ जुड़ते हैं, क्रिया के साथ। कुछ सवाल तो ऐसे होते हैं ना जो डायरेक्टली अगर आप याद कर लो तो ज्यादा बेहतर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा यहीं पर मैं तो आपको एक कंफ्यूजन और दूर करना चाहूंगा। एक सवाल आता है विकारी और अविकारी। विकारी पूछे तो क्या बताएंगे दोस्तों, याद रखेगा Sangya बताएगा, Sarvnam बताएगा, विशेषण बताएगा, विशेषण बताएगा और क्या बताएंगे दोस्तों, क्रिया बताएगा। क्रिया विशेषण मत बोलिएगा, क्रिया विशेषण क्या होता है, यह अविकारी होता है, क्यों, उसमें Ling वचन कारक वगैरह का प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। तो विकारी, इसके आधार पर बच्चे सोचते हैं विकारी वाले में आ गए तो सब गड़बड़ करके चले जाते हैं, ठीक है, कोई Sangya करता कोई Sarvnam नहीं, क्रिया करिएगा। जब कृदंत पूछे तो क्या बताएंगे, क्रिया करिएगा, ठीक है। ये हो गया Pratyay से सवाल। अगला सवाल Tatsam से, तो आपका फेवरेट सवाल है, फेवरेट चैप्टर भी है। Tatsam होते क्या है, तो याद रखिएगा ऐसे शब्द जो संस्कृत से आए हुए हो। कहां से आए दोस्तों, जो संस्कृत वाले शब्द होते हैं, आप ऐसे समझ जाओ, ठीक है, संस्कृत में प्रयुक्त होने वाले शब्द जो अब हिंदी भाषा में आ गए हैं उन्हीं को हम क्या कहते हैं, Tatsam, ठीक है, संस्कृत के समान, ठीक है। तो जैसे लिखा गधा, तो गधा तो दोस्तों आम बोलचाल की भाषा में बोलते, गर्दभ लिखता तो मान जाते, गाय तो होगा नहीं, गाय का गौ होगा, घड़ा भी नहीं होगा, ग्राहक हो जाएगा। यहां पर जो ग्राहक लिखा दोस्तों याद रखिएगा, ग्राहक का Tadbhav क्या होगा, अगर मान लीजिए परीक्षा में पूछ देता इसका Tadbhav बताइए, तब आप क्या करते, इसका Tadbhav होता है गाहक। क्या होता है दोस्तों, नहीं होता गाहक या गहकी आया ना वहां, गहकी गाहक, ठीक है। तो याद रखिएगा यहां ग्राहक जो शब्द है ये आपका Tatsam शब्द हो जाएगा। इसी तरह से तिक्त शब्द का Tadbhav बताना है। Tadbhav यानी जिसमें रूप परिवर्तित हो गया हो, यानी संस्कृत से उसका क्या हो गया हो, अब रूप परिवर्तित हो गया हो, तब वो Tadbhav हो जाता है, ठीक है। तो जैसे तीता लिखा है तो तीता कोई शब्द होता नहीं है, तिक्त का क्या हो जाता है, तीखा होता है, तिक्ता भी नहीं होगा, लिखन भी नहीं होगा, याद रखेंगे क्या हो जाएगा दोस्तों, तिक्त का क्या हो जाता है, तीखा हो जाएगा। तिक्त जो शब्द है दोस्तों ये Tatsam शब्द है। तिक्त कैसा शब्द है, ये Tatsam शब्द है। तीखा कैसा शब्द है, तीखा Tadbhav शब्द है। और यही तो आपसे पूछ रहा था कि Tadbhav बताइए, आपने बता दिया बड़े आराम से, है कि नहीं, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं ना। आ जाओ, चलो अगले सवाल पर आते हैं।
अगला लिख रहा उथला का विलोम है, ये भी बड़ा अच्छा सवाल है, बहुत परेशानी होती है बच्चे यहाँ पर स्पीड में गलती करते हैं। एक्सीडेंटल सवाल है भैया, एक्सीडेंटल मतलब न चाहते हुए भी गलती आप कर दीजिए। लिखता उथला ना, जैसे उथला देखे उथला कह दिया गहरा, नहीं, तुरंत गड़बड़ कर दिए भाई। देखिए उथला का गहरा मत करेगा, उथला का विलोम क्या होता है बस सोच समझ के बताइएगा। सोचिए उथला माने क्या होता है, कभी पानी में गए आप, ठीक है, गहरा तो मतलब जो गहराई को बताता है वो गहरा हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए एक शब्द आता छिछला, एक शब्द आता उथला। जब तक आप छिछला और उथला का मतलब नहीं समझेंगे तब तक आप चीजें नहीं समझ पाएंगे। उथला का विलोम पूछ रहा है, उथला कभी भी पूछे तो उसका उल्टा होता है समतल, प्लेन, याद रखेगा। उथला का विलोम पूछे तो क्या बताएंगे, समतल बताएगा। क्या बताएंगे? अगर विलोम पूछे तो क्या बताएंगे दोस्तों, समतल बताएगा। कभी आपसे दोस्तों गहरा का पूछे तब क्या बताएंगे, गहरा का जो विलोम होता है वो होता है छिछला। क्या होता है दोस्तों, गहरा का छिछला होता है। अब आप में बहुत कंफ्यूजन है, सुधारिए। मेरी इस वाली क्लास में कॉपी कलम लेके बैठिएगा। अब तो बैठोगे ना, अब नहीं कहोगे ना कि नहीं सर हम कॉपी कलम लेके नहीं बैठेंगे। अरे भैया कॉपी कलम लेके बैठोगे तो पता चलेगा कि 30 में से कितना सही किए, 5 किए, 4 किए, 14 किए, 24 किए, कुछ ऐसे भी होंगे 34 सही कर देंगे, उतना नहीं करना, 34 मतलब 4 सही किया, ठीक है, राउंड फिगर। तो याद रखेंगे, ये समझते चलिए। तो जिन बच्चों ने जल्दीबाजी में गहरा या छिछला जवाब दिया गलत है, क्योंकि गहरा का विलोम ही छिछला होता है। उथला पूछेगा तो क्या बताएंगे दोस्तों, उथला पूछेंगे तो समतल बताएगा। क्या बताएंगे, समतल, ठीक है। आगे देखिए अनाज का Paryawachi बताना। ये देखिए चैप्टर था हमारा Vilom Shabd, हमने कहा ना 30 अलग अलग चैप्टर से 30 अलग अलग सवाल आपको पढ़ाऊंगा, आप खाली पढ़ते चलो, ठीक है। आगे देखो अगला चैप्टर जो हमने चूज किया वो Paryawachi का। अच्छा सर इसमें Anekarthi भी लिखा है, अगली क्लास में जब हम आएंगे तो Anekarthi के सवाल बता देंगे, इसीलिए यहां पर मर्ज कर दिया क्योंकि हिंदी में चैप्टर जो है वो 30 से ज्यादा है, ठीक है। तो ऐसे में कुछ कुछ चैप्टर को मैंने मर्ज कर दिया। जब Anekarthi का सवाल आएगा तो Paryawachi का नहीं आएगा। अभी पूछ रहा है कि अनाज का Paryawachi क्या है, तो अनाज का देखिए चाह होता नहीं, ठीक है, मैं आपको साफ साफ लिख ही दे रहा हूं, क्या परेशान करना, ठीक है। अनाज का Paryawachi क्या होता है दोस्तों, तो अनाज का एक Paryawachi होता है अन्न, अनाज का एक Paryawachi होता है सस्य, अनाज का एक Paryawachi होता है धन्य, ठीक है, धान्य। नहीं कहते हैं हे लक्ष्मी माता हमारे घर को धन धान्य से पूर्ण करिए, धन माने पैसा से और धान्य मतलब यही अनाज होता है, ठीक है। तो याद रखेंगे अन्न हो गया, सस्य हो गया, धन धान्य हो गया, अनाज हो गया, और क्या होता है दोस्तों, अरे बड़ा अच्छा सभी नाम में आया था, दिमाग में आया था, फिर स्किप कर गया, ठीक है, बहुत अच्छा। तो फिलहाल यहां पर जो आपका जवाब है ये हो जाएगा सस्य, बाकी रूपा सलील चाह ये सब गलत हो जाएगा, चाह वगैरह ये स्प्रिया या लिप्सा को कहा जाता है, ठीक है। और कुछ बताइए यार, अन्न का बड़ा अच्छा सा था, अन्न है, सस्य है, अनाज है, अरे बहुत बढ़िया हम लोग रेगुलर यूज भी करते हैं आम बोलचाल की भाषा में। चलिए याद आएगा तो मैं भी बता दूंगा, ठीक है। कुछ हो तो आपके मन में आप कमेंट कर सकते हैं। अगला सवाल देखिए, श्रम समश्रुत भिन्नार्थक शब्द, सुनने में जो शब्द समान लगते हैं, ठीक है, ऐसे शब्दों को आपको समझना है। सवाल क्या आता है, जैसे सवाल देता अनल, अनल अनल नहीं होगा दोस्तों, अनल अनिल होगा, ठीक है, थोड़ा सा गलत हो गया है। तो देखो जब कभी अनल लिखे, अनल लिखे तो अनल मतलब क्या होता है, यहां मात्रा नहीं है ना, यानी मात्रा जल गया है। कैसे? क्योंकि आग लग गई थी, इस तरह से याद रखना। और अनिल जब लिखेगा तब क्या समझना दोस्तों, अनिल मतलब होता है क्या हो जाता है, हवा या वायु, ठीक है, हवा या वायु कुछ भी दे देगा। तो यहां क्या करेंगे दोस्तों, पहले अनल लिखा था तो पहले आग करिएगा, बाद में हवा करिएगा, ठीक है, ये हो जाएगा। बाकी का उत्तर क्या दोस्तों, गलत दिया गया, अनल अनिल याद रखेंगे ना। हो सकता है कुछ सवाल मैंने आसान रखे हैं, मैं जो सीरीज लेकर आया हूं ना, मेरी कोशिश ये रहेगी कि जो परीक्षा में एक्चुअली में जो सवाल आते हैं ना, हम उन्हीं सवालों पर डिस्कशन करें, ठीक है। कुछ दिन तक 10-12 सीरीज जब तक मैं दूंगा, मैं चाहूंगा कि केवल परीक्षा में आए हुए सवाल, तो आए हुए सवाल हो सकता है आपको उत्तर आता हो। उत्तर क्यों आता पता है, आपने STUDY91 पर इतने बार जो पढ़ लिया तब आपको उत्तर रट गया है। आगे बढ़िए, अगला सवाल है दोस्तों, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, मजेदार चैप्टर है। लिख रहा जो मुश्किल से प्राप्त हो उसे क्या कहते हैं, ध्यान से समझिएगा, ऐसा नहीं कह रहा कि प्राप्त न हो, जो न प्राप्त हो उसके लिए अलग शब्द हो जाता है। तो जो मुश्किल से प्राप्त हो उसके लिए क्या होता है शब्द दोस्तों, दुर्लभ। क्या होता है, दुर्लभ। बहुत सारे बच्चे यहां पर अलभ्य कर देंगे, अलभ्य माने होता है जो प्राप्त न हो, जो प्राप्त, जो प्राप्त न हो उसे कहा जाता है। सुलभ मतलब होता है जो आसानी से प्राप्त हो। क्या हो दोस्तों, जो आसानी से, जो आसानी से प्राप्त हो, ठीक है, प्राप्त हो उसे कहा जाता है। अलंघ्य नहीं होगा दोस्तों, अलंघ्य मतलब होता है जिसे लांघा ना जा सके। क्या होता है दोस्तों, जिसे, जिसे लांघा, लांघा न जा सके उसे क्या कहते हैं, अलंघ्य, ठीक है। तो याद रखेंगे यहां पर जो आपका उत्तर है, उत्तर क्या है, ऑप्शन नंबर 3। कमेंट कर देना भैया, अगर अच्छा लग रहा हो ना तो प्लीज कमेंट कर देना, इतना निवेदन है, बाकी मैं अपना 100% देने को तैयार हूं। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल Vartani Shuddhi से संबंधित है, यानी जो शब्द लिखा है इसमें गड़बड़ी है, आपको छांटना है गड़बड़ का है। लिख रहा निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शुद्ध है, जो शुद्ध है उसको ढूंढिए। विदुषी कैसे लिखा जाता है, तो छांटने से अच्छा हम खुद से लिख लें। अच्छा मुझे बताइए, कंफ्यूजन सबसे बड़ा होता है कि सर विदुषी में छोटा ऊ रखें या विदुषी में बड़ा ऊ रखें, ठीक है। यहां वह ब में तो हम देख लेते हैं सर, ये तो पता चल गया कि ब होगा नहीं, ये भी पता चल गया कि वह पे बड़ी की मात्रा भी नहीं होगी, लेकिन परीक्षा में जो एक्चुअली में परेशानी खड़ा होता ना, वो परेशानी ये छोटा ऊ और बड़ी ऊ को लेकर हो जाता है। तो सर क्या करें, ठीक है, क्या करें, कौन सा सही होगा। याद रखेगा आप इसे तब सही कर पाएंगे जब इसे आप बोलेंगे, बिना बोले आप सही नहीं कर सकते। चलिए इसको हम पढ़ते हैं, आपके सामने क्या लिखा है, बोलिए वी विदुषी। अच्छा विदुषी होता है विदुषी, विदुषी, कौन सा सही है? नहीं सर, जा इतना खींच के नहीं बोलते हैं हम लोग, क्या बोलते हैं? विदुषी। क्या बोलते हैं? विदुषी। तो जब जल्दी बोलते हैं तो छोटा उ की मात्रा लगाइए ना, क्यों बड़ा उ के पीछे भाग रहे हैं? अनायास का कंफ्यूजन नहीं रखना है। अगर कभी वर्तनी में कंफ्यूजन होता भी है तो हमें क्या करना है, हमें शब्दों को लिख करके प्रेम से उसको बोलना है। जैसे बोलेंगे उत्तर अपने आप आ जाएगा। ठीक है, अगला सवाल देखिए। अगला सवाल Vakya Shuddhi से संबंधित है। क्या कह रहा है? लिख रहा निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है, जो गलत है आप वही पहचान लीजिए। लिख रहा आज मैं यहीं रहूंगा, आज मैं यहीं रहूंगा। ठीक है, सज्जन लोग भला ही सोचते हैं, क्या तुम कॉलेज जाते हो, अभी तक पत्र नहीं मिला है। ठीक है, चलिए यहां पर मैं आपको बता दूं ऑप्शन नंबर दो गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि जो सज्जन है ना, जब इसका संधि विच्छेद करेंगे तो आपको मिलेगा सत धन जन, और सत मतलब क्या होता है? अच्छा। सत मतलब क्या होता है? अच्छा। और जन मतलब क्या होता है? लोग। तो दोस्तों सज्जन का मतलब लोग हो गया ना, अच्छे लोगों की बात कर रहा है, और यहां पर भी लोग दे दिया। तो जब कभी दोस्तों एक ही सेंटेंस में दो शब्द आ जाएं जिसका एक ही अर्थ हो, क्या जरूरत है प्रयोग करने का बताओ? मैं प्रातः काल के समय टहल रहा था, काल का मतलब भी समय, समय का मतलब भी समय, क्यों ऐसा प्रयोग कर रहे हैं? नहीं करना है। ठीक है, ठीक है, तो याद रखेंगे ये गलती की मैंने बता दिया। तो ऑप्शन नंबर दो दोस्तों यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर मिस्टेक है, ये आप देख लीजिए। अगला सवाल देखिए, लिख रहा है कि लिंग पहचान से संबंधित सवाल। ठीक है, लिंग यहां से तो बड़ा आसान सवाल है। लिख रहा है निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है। मैंने आपको कहानी बताया कि कभी स्त्रीलिंग पुल्लिंग की पहचान कैसे करेंगे, हमेशा विशेषण शब्दों का इस्तेमाल करिए, जैसे अच्छा अच्छी, जैसे मेरा मेरी, आपको आपका जवाब मिल जाएगा। जैसे लिख रहा है दोस्तों आशा, आशा में क्या करेंगे दोस्तों, मुझे आशा है वह आ रहा होगा, या मुझे आशा है वह आ रही होगी। अब कैसे पता करेंगे? अब तो बच्चा कंफ्यूज, ठीक है, बच्चा कंफ्यूज। देखिए ऐसे नहीं बोलना है, जब कभी आशा का सब, जब कभी किसी तरह का आप प्रयोग करिए तो मैंने कहा विशेषण का प्रयोग करिए। ठीक है, मेरी, मेरी आशा है कि मेरा आशा है, कैसी किसकी आशा होती है? मेरी आशा ना, तो जब मेरी होती है तो उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, उत्तर हो जाएगा स्त्रीलिंग, यानी ये तो पक्का जवाब नहीं है। ठीक है, सेना, सेना दोस्तों, सेना आ रही है, सेना आ रहा है, ये गलत हो जाएगा। तो हम लोग बीस बार पढ़े, सेना भी नहीं होगा। अब जो असला मामला फंसा है वो कष्ट और क्षमा में फंसा है। ठीक है, किसमें? कष्ट और क्षमा। क्या किया जाए? देखिए कष्ट और क्षमा के लिए फिर से आप प्रयोग करिए। ठीक है, जैसे आपने कहा मेरा मेरी तो इस्तेमाल कर नहीं सकते कष्ट में, या फिर क्षमा में, मुझे क्षमा दे दीजिए या मुझे क्षमा करें। ठीक है, तो याद रखिएगा क्षमा जो शब्द दोस्तों ये हमेशा स्त्रीलिंग में आता है। ठीक है, कुछ चीजें आपको याद भी रखनी पड़ेगी, जहां फार्मूला नहीं काम करेगा वहां याद रखना पड़ेगा। ठीक है, यहां फिलहाल उत्तर कष्ट है, लेकिन फिर भी मैं आपको बताऊंगा कि पहचान करिए। क्षमा, क्षमा दोस्तों क्या होता है, जैसे क्षमा के लिए हमेशा आप स्त्रीलिंग का इसलिए प्रयोग करते हैं ना, जब क्षमा का शब्द का प्रयोग आप वाक्य प्रयोग में डालेंगे तब आपको मिलेगा। जैसे मैंने कहा कि हे प्रभु हमें क्षमा करें, ठीक है, हे प्रभु हमें क्षमा करें, तो एक लड़का भी कहता है, लड़की भी कहती है। थोड़ा सा यहाँ पे सोचने वाली बात है, ठीक है। अभी हम लोगों का क्या है कि चीजें रट गई हैं, सवाल इतने बार आए हैं कि दिमाग में फीड है कि सवाल का उत्तर क्या होगा और उत्तर निकल ही जाता है ना चाहते हुए भी, ठीक है, उत्तर निकल जाता है। और जब साबित करने वाली बात आती है तो कहीं ना कहीं दिमाग फेल हो जाता है, ठीक है। तो आप मुझे कोई क्लू बताइए, इतने दिन से आप भी पढ़ रहे हैं, कुछ ना कुछ आपके भी दिमाग में होगा, ठीक है, ट्राई करिए। ये हमारा क्वेश्चन आंसर का सेशन है, इसको और बेहतर बनाने का प्रयास किया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। लिख रहा सदा एक वचन का सवाल है, लिख रहा सदा एक वचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द है। कौन सा शब्द हमेशा एक वचन में प्रयुक्त होता है? देखिए पौधा का तो पौधे कर सकते हैं, पुस्तक का पुस्तकें हो सकता है। सहायता जो शब्द है दोस्तों, सहायता, ये शब्द सदा एक वचन में यूज होता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों इसका बहुवचन नहीं होता है। जब बहुवचन नहीं होगा तो एक ही वचन होगा। जैसे चाकू का बहुवचन नहीं होता है, जैसे पिता का नहीं होता, पिता का बहुवचन होता है, जैसे दादा का नहीं होता है, ठीक है। तो इस तरह से तो कई सारे ऐसे शब्द हैं जिनका बहुवचन नहीं होता है। देखिए STUDY91 के प्लेटफॉर्म से कई सारे विषय की किताबें लॉन्च की गई हैं, आप एक मौका दीजिए, जुड़िए हमारे साथ। हर किताब की अपनी विशेषताएं हैं, अगर आप ज्वाइन करेंगे, देखेंगे, लेंगे तो आपको लगेगा कि वाकई बहुत क्वालिटी वाली किताबें हैं, ठीक है। तो आप एक बार मौका दीजिए, जुड़िए, जिसमें हिंदी की किताब बहुत ही स्पेशल किताब है, सुपर सेलिंग बुक है हमारी, आप ले सकते हैं। बाकी जो बच्चे आर ओ आर वगैरह परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वो भी दोस्तों इस किताब को ले सकते हैं, उनके लिए जीएस की भी किताबें और भी कई किताबें यहाँ पर लॉन्च की गई, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। ध्यान से पढ़िए, फिर से जवाब दीजिए मुझे। कारक पहचान की बात कर रहा, कारक, ठीक है। कारक में आप क्या पढ़ते हैं? वही कर्ता ने कर्म को करण से, ठीक है, अपादान से अलगाव के लिए, ठीक है, संप्रदान के लिए, ठीक है, ये सारी चीजें, अधिकरण में पर संबोधन, हे हो अरे, यही सारी चीजें हैं। लिख रहा है हे अय राकेश, अय राकेश यहाँ आओ। यहाँ पर अय राकेश किया ना तो यहाँ पर एक दोस्तों चिन्ह लगा दिया, इसी चिन्ह को आप क्या कहते हैं दोस्तों? संबोधन कारक। इसी को देख करके आपने बता दिया कि ये बहुत आसान है, ये तो संबोधन कारक है, ठीक है। अगर दोस्तों अधिकरण कारक का पहचान क्या होता है दोस्तों? अधिकरण कारक का पहचान होता है में या पर। कर्ता कारक का पहचान क्या होता है? ने। कर्ता ने कर्म को करण से, करण का पहचान क्या होता है? होता है से। और याद रखिएगा कहीं ना कहीं माध्यम के तौर पर इसका इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है, क्योंकि से जो होता है ये अपादान में भी प्रयोग करते हैं। आगे देखिए अगला सवाल दे रहा काल का, लिख रहा दोस्तों लड़के ने, लड़के ने पुस्तक पढ़ी है, लड़के ने पुस्तक पढ़ी है, यहां लिखा दोस्तों पढ़ी है। अब बताइए अगर पढ़ी है तो यानी समाप्त हो चुकी है, यानी सामान्य वर्तमान काल नहीं, जब मामला समाप्त हो चुका है तो क्या करेंगे? पूर्ण वर्तमान काल करेंगे, संभाव्य और संदिग्ध भी नहीं होगा। बहुत आसान है, चीजों को बस ध्यान से देखिए। लिखा है लड़के ने पुस्तक पढ़ी है, इसका मतलब पढ़ चुका है, ठीक है, तो यहां पर क्या हो जाएगा? पूर्ण वर्तमान काल। अगर यही लिख देता कि लड़का पुस्तक पढ़ रहा है, पढ़ रहा है मतलब अभी कंटिन्यूटी चल रही है, तब कहते हैं अपूर्ण वर्तमान काल। क्या करते हैं? अपूर्ण वर्तमान काल। या अगर लिखता कि लड़का पुस्तक पढ़ता है तब सामान्य वर्तमान काल हो जाता, ठीक है।
आगे बढ़िए दोस्तों, अगला चैप्टर हमारा है भाषा बोलियां। इसी तरह से हर बार हम नए तरीके से दोस्तों चैप्टर को लेके देंगे आपको। तो भाषा बोलियां में क्या दे रहा है, लिख रहा अवधि बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है। बताइए, सोच समझ के बताइए। अवधि, अवधि की बात कर रहा है। अवधि जब आप हिंदी पढ़ते हैं दोस्तों तब आप दोस्तों कई तरह के अपभ्रंश के बारे में पढ़ते हैं, जिसमें पढ़ते हैं मागधी के बारे में, जिसमें पढ़ते हैं अर्धमागधी के बारे में, जिसमें पढ़ते हैं पूर्वी हिंदी के बारे में, पश्चिमी हिंदी के बारे में और खस के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, सौरसेनी वगैरह के बारे में पढ़ते हैं। उसी तरह से जब आप आएंगे अवधि को देखने तो अवधि दोस्तों किसके अंतर्गत आती है, याद रखेगा अवधि आती है अर्धमागधी के अंतर्गत। किसके अंतर्गत आती है, अर्धमागधी। पता नहीं क्यों जब जब ये सवाल देता है ना तो बच्चे हमेशा मागधी करते, नहीं मागधी मत करेगा। मागधी से आप कैसे याद रखेंगे, मागधी से मगध याद रखेगा, मगध से बिहार याद रखेगा। तो इसके अंतर्गत दोस्तों बिहारी वगैरह आती है, ठीक है, क्या आती है, बिहारी हो गई, मैथिली हो गई, ये सारी चीजें आएंगी, ठीक है, तो इसको याद रखेंगे यहां पर, ठीक है। जब मागधी की बात करें तो अर्धमागधी की बात करेगा दोस्तों तब आप बताएगा दोस्तों किसके बारे में, तब आप बताएगा दोस्तों अवधि बोली के बारे में कि अवधि बोली किस अपभ्रंश से पैदा हुई है, तो क्या बताएंगे, अर्धमागधी अपभ्रंश से पैदा हुई है, ठीक है, किससे, अर्धमागधी अपभ्रंश से, इसको याद रखेंगे। इसी तरह से लिख रहा है कामायनी के रचनाकार कौन है, तो बच्चा बच्चा जानता है दोस्तों, कामायनी प्रसिद्ध कृति किसकी थी दोस्तों, जयशंकर प्रसाद जी की प्रसिद्ध कृति है। बाकी जयशंकर प्रसाद की और भी रचनाएं हैं, जैसे कंकाल इन्हीं की रचना है, जैसे तितली इन्हीं की रचना है, ठीक है, तितली है, ठीक है। बाकी कामायनी आप याद रखिए। तो इसी के साथ साथ दोस्तों आप इसे भी आप ध्यान रखेंगे। कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं ना? थोड़ा ओपन करने का मन कर रहा है क्या, इसको ओपन करेंगे तो बोर्ड में जगह नहीं बचेगा, ऐसे ओरली कहो तो ओपन करके बता दूं, ठीक है। देखिए जैसे सौरसेनी अपभ्रंश है, तो सौरसेनी अपभ्रंश से पैदा होता है पश्चिमी हिंदी, और पश्चिमी हिंदी पुनः जाकर के पांच भागों में बढ़ जाती है। याद आया कुछ? एक ब से बांगरू बताया था, ठीक है, कौरवी बताया था, ठीक है, और क्या बताया था दोस्तों? देखिए इसी में इसी में कंफ्यूजन होता है, एक बघेली अलग होता है, बुंदेलखंडी अलग होता है। तो हमने बताया था बुंदेलखंडी, बुंदेली उधर रखेगा, बघेली को आपको छत्तीसगढ़ी के साथ रखना है। बघेली को किसके साथ रखना है? छत्तीसगढ़ी के साथ, और वो आ जाएगा पूर्वी हिंदी में। तो इस तरह से आप जब डिटेल में जाके चीजें पढ़ेंगे तो मजा खूब आएगा। और ऐसे देखेंगे तो एक क्वेश्चन आंसर सीरीज है, यहाँ तो थोड़ा समय में आपको सारे सवाल तुरंत के तुरंत सही करने हैं। और शुरुआत के चार पांच पार्ट में मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि पहले आप ट्राई करो कि आप कितना बेहतर बता पा रहे हैं, फिर मेरा नंबर आएगा कि मैं और कितना ज्यादा एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं, क्योंकि बहुत एक्सप्लेन हो सकता है, पूरे पूरे चैप्टर हो सकते हैं इसी पे। आगे देखिए एक मुहावरा से सवाल दे रहा हूं, मुहावरा दे रहा दोस्तों लश्कर में ऊंट बदनाम। बताइए इसका अर्थ क्या होता है, लश्कर में ऊंट बदनाम? लिख रहा है गुणवान का बदनाम, या ऊंट का सदा एक रस होना, या मोल तोल कर बदनाम होना, या दोष किसी और का नाम किसी और का। तो यही सही होगा दोस्तों, लश्कर में ऊंट बदनाम, ठीक है, यानी दोष किसी और का और वो दू, किसी दूसरे के सिर जब मढ़ दिया जाता है उसी को कहा जाता है लश्कर में ऊंट बदनाम। इसी तरह से आइए छंद का सवाल दे दिया है। छंद जब आप पढ़ते हैं दोस्तों तो छंद के कितने भेद होते हैं दोस्तों, तो हम पढ़ते हैं छंद के तीन भेद होते हैं। एक दोस्तों हम लोग पढ़ते हैं वर्णिक छंद होता है, एक दोस्तों हम लोग पढ़ते हैं मात्रिक छंद होता है, ठीक है, और एक हम पढ़ते हैं दोस्तों मुक्तक छंद होता है, ठीक है। तो ये तीन प्रकार के छंद होते हैं। मात्रिक छंद ज्यादा विशेष होता है, लेकिन आज का सवाल वर्णिक छंद पर, ठीक है। लिख रहा है वर्णिक छंद इसमें से कौन सा है, तो दोहा, चौपाई, रोल, रोला, ये तो क्या हो जाएंगे दोस्तों, याद रखेंगे दोहा, चौपाई और रोला, ये क्या होते हैं दोस्तों, ये मात्रिक छंद होते हैं। क्या होते हैं, ये मात्रिक होते हैं। यहां जो आपका जवाब है दोस्तों वो है सवैया। सवैया किसमें आता है दोस्तों, सवैया आता है वर्णिक छंद के अंतर्गत, ठीक है। कभी ऐसा सवाल देना तो याद रखेगा। बाकी बीसों बार पढ़ेंगे कि दोहा का उल्टा सोरठा होता है, पढ़े हैं ना। चौपाई में एक समान मात्राएं होती, सोलह सोलह, ठीक है, इस तरह से पढ़ेंगे। रोला में अलग अलग पद होते हैं, ठीक है, चार पद वाले, ठीक है, तो ये चीजें देखते होंगे। चलिए कुछ सवाल हम लोग Sangya से देखते हैं। कहां से देखते हैं, Sangya से देखते हैं। लिख रहा है Sangya का भेद नहीं है, कौन सा Sangya का भेद नहीं है बताना है, ठीक है। कितने बच्चे हैं जो जानते हैं Sangya के कितने भेद होते हैं, ठीक है। चलिए यहां देखिए, व्यक्तिवाचक Sangya, जातिवाचक Sangya, भाववाचक Sangya, निजवाचक Sangya. ये निजवाचक Sangya दोस्तों ये सर्वनाम का भेद है। किसका भेद है, ये सर्वनाम का भेद है, ये Sangya का भेद नहीं है। Sangya में व्यक्तिवाचक आता है, जातिवाचक आता है, भाववाचक आता है, और क्या आता है दोस्तों, द्रव्यवाचक आता है, द्रव्यवाचक आता है, और क्या आता है दोस्तों, और आता है समूहवाचक। क्या आता है दोस्तों, समूहवाचक या समुच्चयवाचक जिसे आप कहते हैं, ठीक है। तो ये पांच मिलते हैं यहां पर, लेकिन यहां पर निजवाचक नहीं मिलता। निजवाचक सर्वनाम का भेद था, इसलिए गड़बड़ हो गया। अगला सवाल देखो, लिख रहा है कौन सा सर्वनाम का भेद नहीं है, ठीक है, पुरुषवाचक, गुणवाचक, निजवाचक, प्रश्नवाचक। तो यहां पर देखिए पुरुषवाचक सर्वनाम में आता है, निजवाचक भी है, प्रश्नवाचक भी है। ये गुणवाचक दे दिया। गुणवाचक जो होता है दोस्तों ये विशेषण का भेद है। किसका भेद है दोस्तों, ये विशेषण का भेद है। ऐसे ही सवाल परेशान करता है, ठीक है। तो यहां पर याद रखेंगे कि सर्वनाम का भेद है नहीं, इसलिए दोस्तों इसका जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। ये भी बहुत आसान है, ठीक है। इसी तरह इसमें और क्या क्या आते हैं दोस्तों, पांचवें नंबर पे आएंगे तो एक पढ़ेंगे आप निश्चयवाचक। क्या पढ़ेंगे, एक पढ़ेंगे आप निश्चयवाचक। एक और छठे नंबर पे आएंगे तो आप पढ़ेंगे अनिश्चयवाचक। क्या पढ़ेंगे, निश्चय और अनिश्चयवाचक, तब जाकर ये कंप्लीट होगा। आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए, लिख रहा स्त्री शब्द का विशेषण क्या है, ठीक है। जब जब दोस्तों परीक्षा में विशेषण विशेष का सवाल आता है, हालांकि मैंने विशेषण विशेष अलग कर दिया, ये विशेषण का सवाल है। विशेषण किसे कहते हैं दोस्तों, जो Sangya सर्वनाम की विशेषता बताए उसी को विशेषण कहते हैं। तो लिख रहा दोस्तों स्त्री हो गया, स्त्री हो गया, स्त्रैण हो गया, और देखिए देखिए स्त्रैण नाम का शब्द होता नहीं है और स्त्री नाम का भी शब्द नहीं होता है, बसता दोस्तों क्या, स्त्रैण, ठीक है। तो जो मन में कंफ्यूजन आता है वो आता है कि सर यहाँ पे स्त्री करें या फिर स्त्रैण करें। देखिए आपको विशेषता बतानी है और विशेषता बतानी है तो आपको स्त्री को बदलना होगा किसमें, स्त्रैण में, तभी विशेषता आएगा, ठीक है। ये स्त्री की विशेषता बताने के लिए शब्द यूज किए जाते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा स्त्री का विशेषण क्या हो जाएगा, स्त्रैण हो जाएगा। क्या हो जाएगा, स्त्रैण। इसी तरह पूछा विशेष, मैंने आपको तरीका दिया है। विशेष और विशेषण में क्या अंतर होता है, जो मूल शब्द होते हैं वो विशेष से होते हैं, जो निर्मित होते हैं वो विशेषण होते हैं, कुछ अपवादों को छोड़ करके, ठीक है। जैसे लिखा दोस्तों उत्साहित, तो उत्साहित दोस्तों ये उत्साह शब्द से बना होगा, इसका मतलब दोस्तों ये उत्तर नहीं है। खर्च दोस्तों मूल शब्द हो सकता है, खर्च क्या हो सकता है, मूल शब्द हो सकता है। खर्च से एक शब्द बन सकता है खर्चीला। क्या बन सकता है? खर्चीला। अगर परीक्षा में सवाल देता है खर्चीला ना, तो हम बताते हैं खर्चीला शब्द क्या दोस्तों, ये खर्चीला विशेषण है, ठीक है, लेकिन मूल शब्द यहाँ पर खर्च है। जहरीला गलत दिया है, क्यों? क्योंकि जहरीला का अगर अगर उत्साहित का विशेष से ढूंढना हो कि बताइए इसका विशेष से क्या है, तो आप क्या बताते? तो उत्साहित का विशेष से बताते दोस्तों उत्साह विशेष है, ठीक है। इसी तरह जहरीला का विशेष से क्या हो जाता? जहर हो जाता। इसी तरह दंडनीय का विशेष से क्या हो जाता? दंड हो जाता। तो ये जो शब्द लिखे हैं तो दोस्तों ये क्या होते हैं? ये विशेषण होते हैं। अभी तो एक लिए, अभी के लिए तो ये विशेषण दे रहा है, सॉरी तब विशेष से होते हैं, अभी के लिए तो विशेषण दे रहा है, और आपसे विशेष से पूछा था, ऐसे में ऑप्शन नंबर दो क्या हो जाएगा? आपका सही जवाब हो जाएगा। आई बात समझ में? कंफ्यूजन नहीं है ना? चलो आओ आगे देखते हैं। क्रिया में, क्रिया में दोस्तों प्रेरणार्थक क्रिया। देखिए क्रिया का जब भेद पढ़ेंगे तो आप पढ़ेंगे कई तरह के होते हैं, सकर्मक अकर्मक होता है, वो अलग वैरायटी होता है। एक होता है प्रेरणार्थक क्रिया, जिसमें हम पढ़ते हैं प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया, द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया। मैं आपको समझाना चाहूंगा, ठीक है। सबसे पहले नंबर आता है मूल का, ठीक है। मूल के बाद नंबर आता है प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया का, उसके बाद नंबर आता है द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया का। जैसे हमने कहा लिखा दोस्तों पढ़ना, तो पढ़ना मूल हो गया। दूसरा शब्द लिखा पढ़ाना, तो क्या हो जाएगा? प्रथम प्रेरणार्थक हो जाएगा। तीसरा हो जाएगा दोस्तों पढ़वाना, क्या हो जाएगा? पढ़वाना, तब ये द्वितीय प्रेरणार्थक हो जाएगा। ऐसे आप सबका बना सकते हैं। जैसे लिख दिया गिरना, तो गिरना तो मूल शब्द हो जाएगा, बोलना मूल शब्द हो जाएगा, पढ़ाना ये क्या हो जाएगा? प्रेरणार्थक हो जाएगा, कहना ये मूल हो जाएगा। हम चाहें तो दोस्तों इसको अपने हिसाब से बना सकते थे, ठीक है, याद रखेगा। जैसे मैंने एक और शब्द ले लिया, जैसे शब्द लिखा लिखना, ठीक है, तो लिखना से क्या बन सकता है? लिखना से लिखाना बन सकता है और लिखाना से लिखवाना बन सकता है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये होगा। इसी तरह से दोस्तों ये प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया की खोज की जाती है। तो ऑप्शन नंबर तीन क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ऐसे क्रिया को तो बहुत ज्यादा भेद है, नाम धातु क्रिया अलग आ जाता है, ठीक है, और इसी तरह से कई तरह के होते हैं, एक कर्मक क्रिया, द्विकर्मक क्रिया, ठीक है, जहां पे एक कर्म होता है तो एक कर्मक हो गया, अगर दो कर्म दिखने लगा तो द्विकर्मक में आ जाता है। ऐसे तमाम तरह के होते हैं। तो एक एक करके हम लोग डिस्कस करेंगे अपनी अलग अलग कक्षाओं में, अलग अलग सवाल मैं आपको दूंगा, ठीक है। अगला देखिए क्रिया विशेषण या फिर Avyay अविकारी से संबंधित सवाल। पहला सवाल तो ये कि अविकारी में आते कौन कौन है। जैसे मैंने पीछे बताया विकारी में चार आते हैं, Sangya, Sarvnam, विशेषण और क्रिया, ये विकारी कहे जाते हैं। उसी तरह से जब अविकारी पढ़ते हैं तो उसमें क्रिया विशेषण आता है, उसमें संबंध बोधक आता है, उसमें समुच्चय बोधक आता है, उसमें विस्मयादि बोधक आता है। तो ये चारों को दोस्तों अविकारी कहा जाता है, ठीक है। लिख रहा है कि तुम दिन भर घूमते रहते हो में दोस्तों ये भर शब्द जो आया है ये किस प्रकार का Avyay है, ठीक है। तो ये मैंने कई बार बताया दोस्तों, इसे बलदायक Avyay कहा जाता है, ठीक है। तुम्हें पास तो होना ही पड़ेगा, ये क्या है? सीमा बोधक Avyay या बलदायक Avyay तो शब्द है, ठीक है। उसी तरह से भर शब्द है, याद रखना, ये क्या हो जाएगा? Nipat के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो Nipat को भी दोस्तों कहां रखते हैं? इस Avyay के अंतर्गत रखते हैं, ठीक है। अगले चैप्टर में आओ, अगला चैप्टर रस है। जी हाँ, रस, बहुत बढ़िया। लिख रहा दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा रस विभत्स का विरोधी है। बहुत ध्यान से सोच के समझ के बताइएगा। जनरली नॉर्मली आप सोचे थे कि मैं अस्थाई भाव से संबंधित सवाल दूंगा, लेकिन ऐसा नहीं। मैंने कहा थोड़ा नया सवाल हो जाए। विभत्स, विभत्स रस का विरोधी पूछ रहा है कि इसका उल्टा कौन है। देखिए समझिए उल्टा कैसे पता करेंगे। विभत्स में होता क्या है, तो विभत्स में घृणा का भाव होता है। विभत्स में क्या होता है दोस्तों, आप विभत्स में क्या देखते हैं दोस्तों, यहां घृणा का भाव आ जाता है, ठीक है, घृणा का भाव आ जाता है। तो घृणा का उल्टा क्या कर लें दोस्तों, घृणा का उल्टा हो जाएगा श्रृंगार, ठीक है, क्या हो जाएगा, श्रृंगार। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या होता है, अगर पूछे इसका स्थायी भाव तो क्या बताएंगे, इसका स्थायी भाव होता है रति। क्या होता है दोस्तों, इसका स्थायी भाव होता है रति। तो विभत्स का उल्टा क्या करेंगे, श्रृंगार करेगा। श्रृंगार में भी हम दो तरह के श्रृंगार रस पढ़ते हैं, एक संयोग श्रृंगार रस, एक वियोग श्रृंगार रस, ठीक है, बहुत सारी बातें हैं। आगे देखिए अगला चैप्टर हमारा अलंकार है। अलंकार में लिख रहा है मुदित मनोहर मानस देखा, ठीक है, इसमें दोस्तों कौन सा अलंकार है, तो देखिए म म म ये बार बार रिपीट हो रहा है। और जब कभी वर्ण की आवृत्ति हो, किसकी आवृत्ति हो दोस्तों, वर्ण की, वर्ण की अगर आवृत्ति दिख रही हो तो उत्तर हमेशा क्या होता है, अनुप्रास अलंकार होता है। यमक कब होता है, जब शब्दों की आवृत्ति हो जाए, यानी एक ही शब्द दो बार आ जाए लेकिन अर्थ अलग अलग हो जाए। जैसे कनक कनक तै सौगनी, तो कनक कनक दो बार आया लेकिन उसके उत्तर अलग अलग है, अर्थ अलग अलग है, तब यमक करते। उपमा करेंगे नहीं, उपमा तब किया जाता है जब सा सी सम समान सरिस इस तरह का शब्द आ जाए, ठीक है, कि उसका मुख चंद्रमा के समान है, ठीक है, पीपर पात सरिस मंडोला, पीपल के पत्ते के समान मंडोला, तब करते हैं उपमा अलंकार। और रूपक भी नहीं करेंगे। तो यहाँ पे जवाब क्या दोस्तों, आगे हम लोग सीखेंगे धीरे धीरे। तो यहाँ उत्तर क्या हो जाएगा, अनुप्रास अलंकार आपका सही जवाब हो जाएगा। तो सेशन दोस्तों यहीं पे समाप्त होता है, उम्मीद करता हूं अच्छा लगा होगा, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप चाहते हैं कि तीस हिंदी के तीस चैप्टर थे, आप गिनती कर सकते हैं, बेईमानी मैं नहीं करता, तीस चैप्टर हिंदी के थे और आप चाहते हैं इस तरह के वीडियोज आपको दिए जाएं, तो थोड़ा सा प्रयास अपने आ, अपना प्रयास बढ़ाइए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। देखिए आप लोग शेयर करेंगे, ज्यादा लोग जुड़ेंगे क्लास में, तो हमें भी पढ़ाने में अच्छा लगेगा और, और मेहनत करने का मन करता है। जब लोग नहीं जुड़ते तब कहीं ना कहीं मन जो है थोड़ा सा खटकता है, कितनी अच्छी क्लास दे रहा हूं। आप, आप जहां भी कोचिंग करते हैं, क्या आपकी कोचिंग में कोई टीचर इतना मेहनत करता है आपके साथ, एक एक चैप्टर का ख्याल रखता है? कभी नहीं। और जिस तरह से हिंदी की क्लास इतनी शानदार दी जा रही है दोस्तों, विश्वास कीजिए जिस दिन आपने जीएस की क्लास ले लिया, सुबह दस बजे जाती है, सुबह दस बजे जीएस की क्लास जा रही है, जिस दिन आपने जीएस की क्लास अटेंड कर लिया नितिन सर की ना, आप याद रखोगे कि सर अब तो कोई टेंशन ही नहीं है। तो आ जाओ दोस्तों, बिंदास पढ़ाई करते हैं, ठीक है। दिन भर में ज्यादा नहीं, मैं दो लेक्चर ही देता हूं, लेकिन शानदार जबरदस्त पढ़ोगे, सब एकदम सीक्वेंस में रहता है, कहीं कोई गड़बड़ी नहीं रहती, ठीक है। तो आइए मिलते रहिए और पढ़ते रहिए, ठीक है। ये हमारा दोस्तों कई सारे ई बुक हैं जो पूरी तरह से पढ़ा दिए गए, उनके हैंड रिटन नोट्स हैं, इन्हें भी आप हमारे वेबसाइट एप्लीकेशन से परचेज कर सकते हैं। बाकी किताबें हैं, कोर्स हैं, मौका दीजिए, जुड़िए। और एक बात ये सोचिए, जो इंसान फ्री में इतनी अच्छी क्लास दे सकता है, फिर जो हिंदी का पेड बैच होगा, सोचो उसमें क्या है, कितना मेहनत किया गया होगा आपके लिए, क्या कुछ रखा गया हिंदी में। सरप्राइज है यार, आके ज्वाइन करो, क्यों गोल गोल चक्कर काट रहे हो? देखिए चक्कर काटने से नुकसान क्या होगा ना, समय का नुकसान होगा, वो पैसे से नहीं मिलेगा। तो भैया पैसे की चिंता मत करो, आओ ज्वाइन कर लो, शानदार सी क्लास चलेगी, बहुत मजा आएगा आप सभी को, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, मिलते हैं दोस्तों इसी तरह अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.